आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है इस नए वीडियो में। आज हम बात करेंगे Antony Waste के बारे में। आईपीओ आज लॉन्च हुआ है और लिस्टिंग हो चुकी है और साथ ही साथ में बम्पर लिस्टिंग हुई है, पर यह गिर क्यों रहा है? क्या यहां से और गिरेगा? क्या ये रेजिस्टेंस की तरह से काम करेगा? पूरा विश्लेषण करेंगे और बताएंगे कि इसकी फेयर वैल्यूएशन क्या थी और हमने क्या किया है इस स्टॉक में अपने पेड कस्टमर के पास जिनको हमने आईपीओ में अप्लाई कराया था। सो, उससे पहले आप सभी दर्शकों को नव वर्ष की शुभकामनाएं। Happy new year to all of you guys from VermaTraders group. हम उम्मीद करते हैं कि 2021 आपकी फैमिली में बहुत खुशहाली लेके आएगा, आपके लिए अच्छी हेल्थ लेके आएगा और साथ ही साथ में स्टॉक मार्केट में आप दिन दुगनी और रात चौगनी तरक्की करेंगे। आइए चलकर बात करते हैं इसके waste के आईपीओ के लिए। Antony Waste आईपीओ के बारे में अगर बात करें तो जो हमारा हार्ड waste है, सॉलिड waste को अगर डिस्पोज करने के लिए जरूरत होती है तो हर म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन को इस तरह के कंपनी में अपना इन्वेस्टमेंट करना पड़ता है। बॉम्बे में इनके सबसे बड़े ज्यादा हैं, पर इसके अलावा उनके बहुत सारे एरियाज में इसकी वेस्टेज का कंजम्पशन करते हैं। अब जैसा आपको पता है आज इसका अलॉट हो चुका है और इसका price जो था 315 के आसपास अलॉट हुआ है। फेस वैल्यू 5 रुपए का share, लिस्ट होते के साथ ही ये हाई बनाया है 488 का। अब आप बात समझिए, अगर किसी को 315 में माल मिल रहा है और स्पेशली फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट जो कि पहले दिन में प्रॉफिट बुक करना सबसे अच्छा समझते हैं, साल का अगर पहला दिन अच्छा गया तो आखिर तक अच्छा रहेगा पूरा साल। तो इसलिए यहां पर काफी profit booking हो रही है। एक तो पहला दिन की वजह से थोड़ा साइकोलॉजिकल, और दूसरा इसका 50% गेन यहां पर अभी सस्टेन नहीं कर पाएगा। फ्री फ्लोट कम है कंपनी का, आपको समझना है। यही हमने अपने जब आईपीओ का इनिशियल एनालिसिस करके बताया था, आप अप्लाई कीजिए, बट लिस्टिंग गेन के लिए एकदम एग्जिट कर लेना चाहिए। आपको अपना ऑब्जेक्टिव क्लियर होना चाहिए। अगर ये आप सिर्फ लिस्टिंग गेन के लिए कर रहे हैं तो आपको खुलते के साथ ही पहली 5 मिनट के अंदर आपको एग्जिट कर लेना चाहिए था। share का भाव दिखाते हैं तो आपको समझ में आएगा। ये देखिए दोस्तों, 10 बजे लिस्टिंग हुई और 10 बजे ही जो हाई बना है 488.8 का हाई बना है, और उसी में उसने कई बार यहां पर 470, 460 के आसपास किया, तो यहां तक आपको अपॉर्चुनिटी थी एग्जिट करने के लिए। पहली 15 मिनट में काफी अच्छा एग्जिट अपॉर्चुनिटी मिली, उसके बाद फिर प्रेशर नीचे की तरफ को रहा है और ये एक्सपेक्टेड भी था क्योंकि जब इस तरह का आईपीओ आते हैं अभी यहां पर मार्केट में तो एक डाउनवर्ड प्रेशर जनरली ऑब्जर्व किया गया है। देखिए यहां तक गया नीचे, उसके बाद थोड़ा अभी यहां पर स्टेबल है, पर हो सकता है ये भी नीचे जाए। तो आज इसका जो लो बना है वो फोर चार सौ बीस के आसपास का लो बना है और हाई बना है 488 का। तो ये एक अच्छी पोजीशन थी जहां पर आपको एग्जिट कर लेना चाहिए। दोस्तों, short term trading is slightly different than long term investment. अगर आप दोनों को समझ जाएं तो आपके लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का कॉस्ट बहुत कम हो जाएगा। सपोज आपने Antony Waste का आईपीओ खरीदा, और अप्लाई मिला, आपको मिल गया, तो अगर आपको इसको लॉन्ग टर्म में भी रखना है तो लिस्टिंग गेन के बाद दोबारा से री एंट्री कीजिए। हम बताएंगे किस लेवल पर री एंट्री करना है, पर ये एक बहुत अच्छी स्ट्रेटेजी होती है ताकि आपका प्रिंसिपल आपके वापस आ जाए, आप उसको और कुछ जगह डिप्लॉय कर सकते हैं और जब राइट रीजनेबल price हो तो उसको वहां पर खरीद सकते हैं। Please consult your financial adviser. इनका पर्पस जो है डेप्ट रिडक्शन का है और जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए है। तो इस तरह से प्रॉफिटेबिलिटी तो बढ़ेगी, पर इतना 50% एक ही दिन में जस्टिफाइड नहीं है। यहां पर अगर आप देखें एसेट की दृष्टि से तो इनके एसेट 7000 करोड़ के अप्रोक्सीमेटली एसेट है इनके पास में, और गवर्नमेंट इनिशिएटिव बहुत ज्यादा चलेंगे आगे आने वाले समय में, ताकि अलग-अलग स्टेट की म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन इसको आगे बढ़ाएगी। अब अगर हम देखें Antony Waste का क्या प्राइमरी ऑब्जेक्टिव रहेगा आगे फाइनेंशियल्स के अगर पैरामीटर देखे जाएं तो फाइनेंशियल के पैरामीटर के बेसिस पर इसका जो अभी हाफ ईयरली है उसमें 2151 करोड़ है, तो थोड़ा सबड्यूड ईयर रहेगा कंपेयर टू पिछले साल। पिछले साल हाफ में 2300 हो गया था, अभी यहाँ पर 2100 करोड़ का ही प्रॉफिट हो पाया, रेवेन्यू जनरेट हो पाया। अगर पैट की बात करें तो देखिए पैट सितंबर के मंथ तक का 290 है वर्सेस 620, तो यहां पर भी पैट में भी थोड़ी कमी हो रही है, तो थोड़ा सा झुकाव नीचे की तरफ को है। प्रोडक्ट यूनिक है डेफिनेटली, आप लॉन्ग टर्म के लिए रख सकते हैं, पर राइट लेवल पर अब आने पे खरीदिएगा इसका। 315 का अगर आपने लिया है, आप सोचें कि ये यहां पर अभी तो 430 के आसपास पड़ा है, कोई दिक्कत नहीं, हम रखे रखते हैं, हो सकता है आप रख लें, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, बट हम अपनी पोजीशन क्लियर करना चाहते हैं। हमने अपने पेड मेंबर्स को जिन जिन के अलोकेशन हुआ है उन सबको इसमें पहली 5 मिनट में ही एग्जिट करा दिया है आज। ग्रॉस मार्जिन थोड़े इंप्रूव हो सकते हैं इसमें, यहां पर अभी एफिशिएंसी नहीं है सिस्टम में, और साथ ही साथ में अगर आप इसके मार्जिन्स की बात करें तो ग्रोथ बहुत अच्छी है, पर मार्जिन यहां पर थोड़ा सा कम रहेगा, नेक टू नेक काम रहता है, तो इसलिए क्यों गिर रहा है उसका प्राइमरी रीजन है हायर लेवल पर इसका वैल्यूएशन ज्यादा हो चुका है लिस्टिंग के बाद में। पहले लिस्टिंग ही हायर price पर, उसके बाद जब ये लिस्टिंग हुई है तो कुछ थोड़ा सस्टेन किया ऊपर की तरफ को 488 के आसपास गया और वहां से सेलिंग प्रेशर लग रहा है क्लियर कट, लोग बाग प्रॉफिट बुक कर रहे हैं, स्पेशली लार्ज इंस्टीट्यूट जो लोग लिस्टिंग गेन के लिए काम करते हैं उन्होंने यहां से एग्जिट कर दिया है। आपसे रिक्वेस्ट है, नया एंट्री अगर कर रहे हैं तो इस करंट आज मत खरीदिए इसको, लेट इट कूल ऑफ. इसका राइट लेवल जो खरीदने के लिए है, लॉन्ग टर्म का हम इसका टारगेट बताएंगे, पर अगर आप इसको खरीदना चाहते हैं तो इसका राइट लेवल जो है आपको स्टैगर्ड मैनर में खरीदना है 350 के आसपास। तो कुछ 380 पे खरीद सकते हैं, कुछ 330 के आसपास खरीदने की कोशिश कीजिए। ये राइट लेवल है जहां पर आप इसको खरीदने की कोशिश कीजिएगा। अगर आप लॉन्ग टर्म के लिए देख रहे हैं, ढाई साल में इसका टारगेट हमारे हिसाब से हमने छह सौ रुपए का बताया जब हमने आईपीओ के लिए भी इसको बुलाया हुआ था। तो अगर आपको एक ही दिन में इसका ऑलमोस्ट टारगेट का 70% मिल जाता है तो प्रॉफिट बुक लाजमी हो जाता है। दोस्तों हम लोग निफ्टी बैंक निफ्टी की active intraday trade service provide करते हैं। अगर आप हमारी सर्विस चाहते हैं तो एट थाउजेंड रुपीज पर ले सकते हैं। इसमें आपको हम हैंड होल्ड कर कर इंट्राडे ट्रेडिंग सिखाएंगे फॉर फ्यूचर एंड ऑप्शन। जय हिंद, जय भारत। आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.